चांद निकलने पर अपने पती के हाथों से पानी और अन्खा करके व्रत तोरती हैं इस दिन महिलाएं एक बार फिर से दुलहन की तरह सस्ती हैं और इस पर्व को मनाने के लिए बाजारों में रौनाखी रौनाख है साथी महिलाओं में काफी उत्सुकता भी देखी जा रही है कपड़ों की दुकान पर मेहंदी लगाने की दुकान पर पूजन सामागरी की दुकानों पर ब्यूटी पालरों में और महिलाओं का जमावड़ा वहाँ पर लगा हुआ है कहा जोता है कि करवा चौत पर पती पत्नी के आपसी मनमुटाव भी दूर हो जाते हैं क्योंकि चंदर्मा को मन का कारक माना जाता है और दुनिया के चाहे जो भी रिष्टे हो सभी रिष्टे मन की डोर से बंधे होते हैं पती की लंबी उम्रे के लिए पत्निया वरत रखती हैं और साथ जर्मों तक साथ निभाने का वचन लेती हैं जिस प्रकार पत्नी अपने पती के लंबी आयू के लिए निरजल वरत रखती हैं वहीं पती का करतव बन जाता है कि वो भी अपनी पत्नी के लिए पूर रूप से समर्पित हो और उसके मान सम्मान की रक्षा के लिए अपना सब कुछ नियच्छावर करें बहने इधर दर मिलती थी तो कहती थी इस बात को जो है मैंने इसको महिला सरसक्ती करण की दिशा में राज सरकार की तरफ से एक और वहार के रूप में देखा है और मैं बहनों को सब को करवा चौद के उपरक्ष में बहुत बदाई देता है जो भी मतलब हमारा वो है ये ब्रत का जो प्रथा है वो जो है मतलब पानी क्या मतलब जो मुह में जो लार होती उसको भी हम अंदर नहीं करते हैं और पूरा दिन बिना पानी पिए और बिना उसके ये चाई वगरा या कुछ भी नथिंग कुछ भी नहीं पीते हम लोग हम डाइटली जो है सामकुई अपने ब्रत को खोलते हैं मानी मुखी मन्त्री जी का किन सब्दों पर आभार प्रकट करूँ क्योंकि जो हमारी महलाओं को सम्मान दिया गया इस बार छुटी घोशित कर दी माननी मुखी मंत्री जी ने हम ये चाहते हैं कि उनकी उम्र दिन दोगनी राज चोगनी हो 2017 माननी मुखी मंत्री जी उनके नेत्यतु पर हम लड़े